Hello my dear students, welcome back to our YouTube channel. Now in this lecture we will learn chapter number 3 Indices and Cube Root. Now बच्चों प्रीवियस स्टैंडर्ड में ऑलरेडी आपने सेवन सेवन स्टैंडर्ड में ऑलरेडी आपने बच्चों इंडाइसेस चैप्टर ऑलरेडी पढ़ा है। वहाँ पर बच्चों आपने ने देखा है कि इंडेक्स नंबर कैसा दिखता है, बहुत सारे क्वेश्चंस भी आपने सॉल्व किए इंडेक्स नंबर पर बेस्ड। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं इंडेक्स नंबर से। तो इंडेक्स नंबर बच्चों मैंने देखो यहाँ टॉपिक लिख दिया इंडेक्स नंबर। अब इंडेक्स नंबर कैसे दिखता है, तो इंडेक्स नंबर का जो जनरल रिप्रेजेंटेशन है वो कैसा है बच्चों, कुछ इस तरीके का है, a raise to power n. अब यहाँ पे ये ए क्या है, ए एक कोई भी नंबर होगा। नाउ ए के सिर के ऊपर अगर कोई भी नंबर लिखा होगा, जैसे कि बच्चों एग्जाम्पल में देखोगे आप टू रेस टू फाइव या थ्री लिखा है, थ्री के सिर के ऊपर कोई नंबर लिखा है, तो ये सब क्या है बच्चों, ये सारे नंबर्स क्या है, ये है इंडेक्स नंबर। तो इंडेक्स नंबर कैसे दिखता है, कुछ इस तरीके का दिखता है, जैसे एक नंबर लिखा होगा उसके सिर के ऊपर एक नंबर लिखा होगा। सिमिलरली ऐसे यहाँ पे एक नंबर है, इसके भी सिर के ऊपर एक नंबर है। तो इस तरीके के जो नंबर है वो बच्चों क्या होते हैं, इंडेक्स नंबर होते हैं। अब यहाँ पर ये जो नंबर होता है, यहाँ पे जो नंबर होगा उसको हम बोलते हैं बेस नंबर, और इसके सिर के ऊपर जो नंबर होगा उसको हम बोलते हैं बच्चों एक्सपोनेंट, पावर या फिर इंडेक्स बोलते हैं। सिमिलरली बच्चों गिवन एग्जाम्पल्स जो मैंने यहाँ पे लिखे, यहाँ पर टू बेस है, फाइव क्या है, एक्सपोनेंट है, पावर है और इंडेक्स है। सेकंड एग्जाम्पल में थ्री बेस है, फाइव नाउ टू क्या है, एक्सपोनेंट है, पावर है एंड इंडेक्स है। यहाँ पर टू बेस है, seven is a exponent, power and index also. तो इस तरीके के नंबर्स को हम बोलते हैं बच्चों इंडेक्स नंबर। जनरल फॉर्म क्या होता है, a raise to the power n. इसको हम कैसे रीड करेंगे, a raise to the power n, या फिर आप इसको बोल सकते हो बच्चों ए रेस टू एन। तो इनको आप कैसे रीड करोगे, two raise to five, three raise to two, two raise to seven या two raise to the power seven, ऐसे भी आप बोल सकते हो। ना बच्चों लॉ ऑफ इंडाइसेस भी आपने देखे थे प्रीवियस स्टैंडर्ड में। लॉ ऑफ इंडाइसेस क्या थे बच्चों, if m and n are integers. M and n क्या है, इंटीजर्स है। इंटीजर्स मतलब बच्चों, इंटीजर मतलब एक ग्रुप ऑफ नंबर होता है जिसमें सारे पॉजिटिव नंबर्स आते हैं, नेगेटिव नंबर्स आते हैं और जीरो भी आता है। तो इसके बाद बच्चों आप लोगों ने देखो बहुत सारे फॉर्मूलाज पढ़े थे। यहाँ पे कुछ फॉर्मूला मैंने लिखे, a raise to m multiply by a raise to n is equal to a raise to m plus n. मतलब हमारे पास क्या है, दो इंडेक्स नंबर है विथ सेम बेस। तो जब दो index number with same base multiply होंगे तो पावर ऐड होगा। जब दो index number with same base divide होंगे तो पावर क्या होगा, सब्ट्रैक्ट होगा। देन सिमिलरली बच्चों दो इंडेक्स नंबर है विथ सेम पावर, ठीक है, दो इंडेक्स नंबर है विथ सेम पावर तो पावर यहाँ पे कॉमन हो जाता है। Similarly any number raise to the power zero जो होता है वो हमेशा वन होता है। बट ये बच्चा जो ए है ना, ये ए कभी भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए या फिर कभी जीरो नहीं होना चाहिए। यानी आप इसको ऐसे नहीं बोल सकते zero raise to power zero is one.
तो जीरो रेस टू पावर जो जीरो होता है वो उसकी वैल्यू होती है बच्चों नॉट डिफाइंड। तो यहाँ पे a can be one two three any positive integer. Now इस यहाँ पर फिफ्थ वाला फॉर्मूला है a raise to minus m is equal to one upon a raise to the power m. अगर इंडेक्स पावर या एक्सपोनेंट किसी भी इंडेक्स नंबर का नेगेटिव दिया है तो वन अपॉन में लिख देंगे बच्चों तो पॉजिटिव हो जाएगा। सिक्स्थ है यहाँ पे formula a raise to m whole raise to the power n, मतलब ऑलरेडी एक इंडेक्स नंबर लिखा है और उसका भी पावर दिया है, पावर का भी पावर है बच्चों, तो यहाँ पे क्या हो जाता है दोनों पावर मल्टीप्लाई हो जाते हैं। सिमिलरली ए अपॉन बी यानी कोई एक रैशनल नंबर है उसका कोई अगर पावर गिवन है तो ये पावर क्या होगा बच्चों, न्यूमरेटर को भी मिल जाएगा डिनोमिनेटर को भी मिल जाएगा। तो आंसर क्या होगा a raise to m upon b raise to m. Similarly बच्चों अगर किसी भी इंडेक्स नंबर का पावर नेगेटिव हुआ, जैसे यहाँ पे नेगेटिव था तो वन अपॉन में लिख दिया, तो वैसे ही बच्चों जब इसको सॉल्व करेंगे ना वन अपॉन में लिखते हैं तो इसका क्या हो जाता है ए अपॉन बी जो है इसका रेसिप्रोकल हो जाता है यहाँ पे बी अपॉन ए, और जो पावर होता है बच्चों वो पॉजिटिव हो जाता है। तो इस तरीके के बहुत सारे फॉर्मूलाज जो है आपने ऑलरेडी सेवेंथ स्टैंडर्ड में आपने पढ़ लिए हैं, जहाँ पे बच्चों आप लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस भी सॉल्व किए थे, वैल्यूज भी फाइंड आउट किए थे। नाउ इसके बाद बच्चों आपको अभी एट्थ स्टैंडर्ड में क्या करना है, आपको यहाँ पे दो सिचुएशंस दिए हैं। पहले आप लोगों ने देखा इंडेक्स नंबर था, इंडेक्स नंबर का जो इंडेक्स है, एक्सपोनेंट है या फिर जो पावर है वो क्या था, एक इंटीजर था, ओके, नेगेटिव भी था, पॉजिटिव भी था, जीरो भी था। लेकिन अब यहाँ पे बच्चों क्या है topic, meaning of a number with a rational indices, यानी नंबर मतलब बच्चों index number with rational indices, यानी जो इंडेक्स नंबर हम लिखेंगे अगर उसका जो इंडेक्स, एक्सपोनेंट या फिर पावर बच्चों एक रैशनल नंबर हुआ तब क्या होगा उसका मीनिंग, ये अभी आपको पढ़ना है, ठीक है। अब यहाँ पे भी बच्चों देखो यहाँ पे दो टॉपिक है इसमें, रैशनल नंबर जो है किसी भी इंडेक्स नंबर का इंडेक्स जो है बच्चों वो कौन से टाइप की रैशनल नंबर में होगा, एक होगा वन अपॉन एन के फॉर्म में और दूसरा है बच्चों यहाँ पर ये देखो एम अपॉन एन के फॉर्म में। तो ये वाला जो बच्चों टॉपिक है ये मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको एक्सप्लेन करूंगी। अभी यहाँ पे आप देखो वन अपॉन एन वाला टॉपिक। नाउ बच्चों जब किसी भी इंडेक्स नंबर का इंडेक्स जो है वो रैशनल नंबर मतलब अगर वन अपॉन एन के फॉर्म में होगा तो बच्चों क्या हो सकता है वन अपॉन एन के फॉर्म में, जो न्यूमरेटर है ये तो बच्चों रैशनल नंबर का फिक्स्ड है वन है, तो वन अपॉन वन तो बच्चों वन ही होता है। और क्या हो सकता है वन अपॉन टू हो सकता है, वन अपॉन थ्री हो सकता है, वन अपॉन फोर हो सकता है, सो ऑन। ऐसे बहुत सारा इंडेक्स हो सकता है ना, किसी भी इंडेक्स नंबर का जो इंडेक्स है, पावर है या फिर एक्सपोनेंट है वो one upon two, one upon three, one upon four, one upon five कुछ भी हो सकता है। तो मैथमेटिक्स में बच्चों जब हमें किसी भी नंबर का स्क्वायर शो करना होता है, जैसे मैं यहाँ पे लिख रही हूँ फाइव स्क्वायर, ठीक है, तो मैं कैसे रिप्रेजेंट करूंगी, five raise to the power two लिखूंगी, और ये क्या है बच्चों स्क्वायर ऑफ फाइव है, ठीक है। लेकिन जब बच्चों हमें किसी नंबर का स्क्वायर रूट शो करना होता है, तो जब हमें बच्चों किसी नंबर का स्क्वायर रूट शो करना होता है तो पावर हम कैसे लिखते हैं, वन अपॉइंट टू के फॉर्म में लिखते हैं। तो ये क्या है बच्चों, ये है स्क्वायर रूट ऑफ फाइव है। सिमिलरली जब बच्चों हमें क्या करना होता है, किसी भी नंबर का क्यूब शो करना होता है, तो अगर मैंने लिख दिया यहाँ पे six raise to power three, तो ये क्या होता है बच्चों, क्यूब ऑफ सिक्स। हम इसको ऐसे पढ़ते, ऐसे रीड करते क्यूब ऑफ सिक्स। बट अगर मुझे बच्चों किसी भी नंबर का Cube root शो करना है तो मैं क्या करूंगी, पावर जो है वो वन अपॉन थ्री लिख दूंगी। तो ये हो जाएगा बच्चों Cube root ऑफ सिक्स। तो यही बच्चों क्या होता है यहाँ पे, जब भी किसी भी इंडेक्स नंबर का इंडेक्स अगर वन अपॉइंट टू होगा, वन अपॉइंट थ्री होगा, वन अपॉइंट फोर हो जाएगा, तो उसको हम रूट में कंसिडर करेंगे। तो वैसे ही बच्चों यहाँ पे जब इंडेक्स क्या था वन अपॉइंट टू था, तो स्क्वायर रूट ऑफ फाइव हम इसको रीड करते हैं। जब इंडेक्स बच्चों वन अपॉइंट थ्री होगा किसी भी, देखो इंडेक्स मतलब आप समझो इंडेक्स नंबर के इंडेक्स की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। मैंने आपको पहले बताया था कि ये जो सिर के ऊपर नंबर है इसको हम पावर भी बोलते हैं, एक्सपोनेंट भी बोलते हैं, इंडेक्स भी बोलते हैं। तो किसी भी नंबर का जब इंडेक्स रैशनल नंबर होगा वन अपॉइंट थ्री के फॉर्म में होगा तो हम इसको बोलेंगे Cube root ऑफ सिक्स। अगर ये वन अपॉइंट फोर होता बच्चों तो fourth root of six, one upon five होता तो फिफ्थ रूट ऑफ सिक्स। और अगर बच्चों इसी को आपको रेडिकल साइन में, रेडिकल साइन में एक्सप्रेस करना है तो स्क्वायर रूट ऑफ फाइव को आप रेडिकल साइन में ऐसे फाइव भी बोल सकते हो। ये भी क्या हुआ बच्चों, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव, या फिर आप इसको ऐसे यहाँ पे आप टू लिख दो और यहाँ फाइव लिख दो, तो ये भी क्या है बच्चों, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव ही है। लेकिन यहाँ ये क्या है, ये है रेडिकल साइन हमने यूज किया है, तो रेडिकल साइन हमें यहाँ नहीं यूज करना। हमारा टॉपिक क्या है कि किसी भी नंबर का इंडेक्स अगर रैशनल नंबर हुआ तब वो क्या प्रोनाउंस होगा। तो अगर बच्चों रैशनल नंबर हुआ वन अपॉइंट टू है तो टू के लिए हमारे पास एक नाम है स्क्वायर, तो स्क्वायर रूट ऑफ फाइव बोलेंगे। थ्री होगा वन अपॉइंट थ्री तो Cube root ऑफ सिक्स बोलेंगे। यहाँ पे जो भी नंबर होगा वो नंबर हमें यहाँ पे कंसिडर करना है। तो इस तरीके से बच्चों हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो वैसे ही बच्चों सपोज ये पहले हमने इंडेक्स नंबर देखा था ना, general form a raise to n, तो अब अगर बच्चों a raise to one upon n होगा तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, एंथ रूट ऑफ ए। ये क्या हुआ बच्चों, ये क्या हुआ बच्चों, general form of the index number, index number हुआ जिसका क्या है बच्चों, इंडेक्स जो है वो एक रैशनल नंबर है, और रैशनल नंबर में कौन से फॉर्म का रैशनल नंबर है बच्चों, वन अपॉन एन के फॉर्म में। तो होपफुली बच्चों आपको समझ में आया होगा। नाउ बच्चों अभी हम practice set के क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। नाउ बच्चों practice set 3.1 है, express the following numbers in index form. Index form में एक्सप्रेस करना है। अब बच्चों क्वेश्चन क्या है, फिफ्थ रूट ऑफ थर्टीन, तो हम यहाँ लिखेंगे थर्टीन। हम क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पर लिखेंगे थर्टीन एंड इसके बाद इसका पावर क्या हो जाएगा बच्चों, रूट में लिखा है तो रूट मतलब कैसे एक्सप्रेस करते हैं हम power, rational number one upon n के फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे तो ये हो जाएगा one upon five. Similarly six root of nine क्या होगा बच्चों, nine raise to power one upon six. Similarly बच्चों स्क्वायर रूट ऑफ टू फिफ्टी सिक्स क्या होगा, तो यहाँ लिखोगे आप two fifty six raise to the power one upon two. अब ये ब्रैकेट लगाना कंपलसरी नहीं होता है बच्चों, अगर आप नहीं भी लगाओगे तो चलेगा। नाउ सेवनटीन, देखो Cube root ऑफ सेवनटीन के लिए आप क्या करोगे बच्चों, seventeen raise to one upon three लिख दोगे। फिफ्थ है यहाँ पे एट्थ रूट ऑफ हंड्रेड, तो ये क्या हो जाएगा hundred raise to the power one upon eight. Now इसके बाद बच्चों सेवेंथ रूट ऑफ थर्टी, तो क्या होगा seventh root of thirty, thirty raise to the power one upon seven. तो ये हो गया बच्चों क्वेश्चन नंबर वन। सिमिलरली देखो यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन है write in the form nth root of a in each of the following number. हमें क्या करना है, गिवन नंबर्स को बच्चों nth रूट ऑफ ए के फॉर्म में लिखना है। अभी मैंने आपको बताया, तो अब इसको कैसे लिखेंगे हम, यहाँ पे आप देखो ये जो इंडेक्स है ये वन अपॉन फोर है, तो आप इसको क्या लिखोगे बच्चों, fourth root of eighty one. इसके बाद सेकंड है बच्चों forty nine raise to the power one upon two, तो टू के लिए हमारे पास एक नाम होता है ना स्क्वायर, तो हम यहाँ पे लिखेंगे square root, square root of forty nine. Now similarly बच्चों थर्ड है यहाँ पे fifteen raise to the power one upon five, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा fifth root of fifteen. Now similarly बच्चों फोर्थ वाला यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये है fourteen sorry five hundred and twelve raise to the power one upon nine, तो वन अपॉन नाइन क्या होगा बच्चों, नाइन्थ रूट हो जाएगा, तो ninth root of five hundred and twelve. Now बच्चों फिफ्थ यहाँ पे hundred raise to the power one, hundred raise to the power one upon nineteen, ठीक है, यहाँ पर है hundred raise to the power one upon nineteen. Now इसका आंसर हो जाएगा बच्चों nineteenth root of hundred. Similarly बच्चों जो सिक्स्थ क्वेश्चन है इसमें यहाँ पे पावर है वन अपॉन सेवन, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ये क्या हो जाएगा बच्चों सेवेंथ रूट ऑफ सिक्स। होपफुली बच्चों आपको सब समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ बच्चों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching the video.